नमस्कार, मैं Parvind Kumar Verma, शैक्षणिक परामर्शदाता, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज। चूँकि कोविड नाइन्टीन का दौर अभी जारी है, इसलिए अभी हमें अपनी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए अभी सारी गतिविधियों को सुरक्षात्मक तरीके से करने की ज़रूरत है। इसी क्रम में आज हम वीडियो लेक्चर के सेकेंड सीरीज़ में हम आपके बीच पुनः cerebral palsy से संबंधित प्रकरण पर आपसे बातचीत करने के लिए उपस्थित हुए हैं। मुझे आशा है और पूर्ण विश्वास है कि आप इसका आनंद लेंगे। हमने पिछले वीडियो में ये डिस्कशन किया था कि cerebral palsy क्या होता है, उसके कितने प्रकार होते हैं। लेकिन आप क्या सामान्य रूप से सोच सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी बच्चा अगर cerebral palsy से ग्रसित है, चाहे cerebral palsy का शिकार है, तो क्या उसके अंदर cerebral palsy के अलावा कोई अन्य भी डिसेबिलिटी विद्यमान हो सकती है? एकदम सोचनीय प्रश्न है। आप भी चिंतन इस पर खूब करिए और चिंतन करना चाहिए। और एक सुझाव है, एक निवेदन है कि आप इस मुद्दे को लेकर के जितना चिंतन करेंगे, जितने स्पष्टता से चिंतन करेंगे, आपको cerebral palsy के बारे में उतनी गहनता प्राप्त होगी और cerebral palsy को आप बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कर पाएंगे। इसी क्रम में जब हम एक चिंतन का दौर जारी करते हैं कि अगर मान लेते हैं कोई बच्चा cerebral palsy से ग्रसित है, तो आप सबसे पहले एक cerebral palsy बच्चे का फिगर अपने आंखों के सामने बनाइए। उसके बाद उसके सोचने का प्रयास करिए कि उस बच्चे में कौन-कौन सी और दिव्यांगता, चाहे कौन-कौन सी और क्षतिग्रस्तता, चाहे किस प्रकार का और व्यवधान उत्पन्न हो सकता है, जिससे कि हम ये समझ पाएँ कि क्या केवल सीपी का बच्चा केवल सीपी होता है या उससे और भी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होते हैं। तो आज हम इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ। आज हम देखेंगे associated condition of cerebral palsy. तो हम इस पर बातचीत का क्रम आगे बढ़ाने से पहले हम ये कहना चाहेंगे कि आप इस पर ज़रूर सोचिएगा कि एक बच्चे में सीपी की समस्या आने के बाद क्या-क्या समस्या हो सकती है। तो एज ए जनरल टर्म अगर हम बढ़-, बढ़ने की कोशिश करें तो आपको पता होगा कि कितने प्रकार की सीपी होती है। कोई बच्चा अगर सीपी से प्रभावित है तो उसके अं-, अंतर्गत और कौन से दोष विकार उत्पन्न हो सकते हैं, इसको हम पॉइंट वाइज समझने की कोशिश करेंगे। क्या उसके अंतर्गत वाणी दोष उत्पन्न हो सकता है? आप इस पर जरूर चिंतन करिए और सोचिएगा कि क्या वाणी दोष होना चाहे न होना केवल सीपी पर आधारित है या कोई अन्य दिव्यांगता चाहे अन्य कोई क्षतिग्रस्तता है जिसके कारण उसका भाषा विकास नहीं हो पा रहा है। सामान्य शब्दों में हम ये भी समझ सकते हैं कि अगर किसी बच्चे का मेल जोल चाहे सामाजिक जो दायरा है अगर वो सीमित होगा तो क्या वो बच्चा अन्य लोगों से मिल करके, अन्य लोगों के साथ बातचीत करके, अन्य लोगों के साथ उनके जो अनुकरण करके कुछ सीखने की कोशिश कर पाएगा? ये चिंता का विषय है। आप ज़रूर चिंतन करिएगा कि अगर आपके समाज में, आपके आसपास अगर इस प्रकार के बच्चे उपलब्ध हैं, चाहे इस प्रकार के बच्चे आपको दिखाई दे रहे हैं, तो हमें उनके साथ किस प्रकार का व्यवहार करना है। आगे हम देखेंगे कि क्या बच्चे में भाषा की भी समस्या उत्पन्न हो सकती है। जरूर चिंतन करिएगा कि एक सीपी बच्चे में भाषा की समस्या कैसे उत्पन्न हो सकती है। तो सबसे पहले तो उसका जो न्यूरो सिस्टम है वो प्रॉब्लम में है, तो उसके कारण उसकी जो भाषा की समस्या है वो भी प्रभावित होगी, निश्चित रूप से प्रभावित होगी। वो प्रभावित केवल उसकी cerebral palsy होने के कारण ही नहीं, बल्कि उसके cerebral palsy होने के बाद कि जो उसके वातावरणीय समस्या है, उसके जो सामाजिक समस्या है, उसके जो पारिवारिक रहन सहन का जो वातावरण है, उससे भी उसके भाषा प्रभावित होती है। इसमें चॉम्स्की ने बहुत ही अच्छा अध्ययन करके पाया है, बताएं कि अगर किसी बच्चे का जो भाषा विकास हमको करना है, ऐसे वातावरण का विकास करना चाहिए जिससे बच्चे में एक समृद्ध भाषा का विकास हो सके। अगले क्रम में अगर हम देखने की कोशिश करें तो जब बच्चे में स्पास्टिक्स, चाहे मोनोप्लेजिया, चाहे डाइप्लेजिया, चाहे क्वाड्रिप्लेजिया, इस प्रकार की अगर समस्या है तो उस समस्या में बच्चे का जो मांसपेशी होता है वो अकड़ जाता है और मांसपेशियों के अकड़ होने के कारण बच्चे का जो एक हाव भाव होता है वो सामान्य की तरह नहीं रहता है। तो जब सामान्य की तरह नहीं रहेगा तो एज जनरल टर्म में अगर हम देखने की कोशिश करें तो उसका जो मुख होता है वो खुला रह पाता है, या अब वो कुछ निगलने की कोशिश करता है तो वो निगल नहीं पाता है। जब वो निगल नहीं पाता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें प्रभावित होने लगती हैं, जैसे लार टपकना। सीपी के कारण बच्चे का लार टपकता है और लार टपकना केवल ये नहीं कि बच्चा सीपी इसलिए उसका लार टपकेगा, बल्कि सामान्य रूपों में भी व्यक्ति का लार टपकता है, लेकिन उसकी जो मात्रा होती है, उसकी जो गंभीरता होती है वो सामान्य लोगों की अपेक्षा जो सीपी बच्चे होते हैं उसमें ज़्यादा होती है। इस प्रकार से सीपी होने के बाद उसके अंतर्गत ये भी समस्या दिखाई देने लगती है। इस पर अगर हम थोड़ा सा अपनी गहनता, अपने ज्ञान को विस्तार करके ये समझ पाएँ कि अगर बच्चे में इस प्रकार की समस्या आ रही है तो उसमें अभिभावक हो, समाज के व्यक्ति हों, उसके शिक्षक हों, उसके सहपाठी हों, अगर पूरे लोग मिल करके उचित समय पर अगर उचित वातावरण को निर्माण करने में या उचित वातावरण के व्यवस्था करने में अगर अपना सहयोग प्रदान करें तो हो सकता है कि इस प्रकार की समस्याओं को पूरी तरीके से ख़त्म तो नहीं किया जा सकता, लेकिन कम ज़रूर किया जा सकता है। लेकिन ऐसे ही चीज़ों को अगर हम सोचते आगे और बढ़ने की कोशिश करें तो क्या इन बच्चों में व्यवहारिक समस्या उत्पन्न होती है?
आप सोचिएगा, निश्चित रूप से अगर कोई बच्चा सीपी है तो उसके अंदर व्यवहार की जो समस्या है वो निश्चित रूप से आएगी। वो केवल उसके सीपी के कारण नहीं, बल्कि उसके सीपी होने के बाद जो उसको वातावरण से जिस तरीके का उसको व्यवहार प्राप्त होगा उसी तरीके का व्यवहार वो आपको प्रदर्शित करने की कोशिश करता है। ये सामान्य शब्दों में कि असामान्य व्यवहार केवल सीपी बच्चा है इसलिए है नहीं, बल्कि सामान्य बच्चों का भी व्यवहार असामान्य होता है, लेकिन उनकी असामान्यता जो है कुछ थेरेपी के कारण, कुछ व्यवहार के कारण, कुछ एक तरीके का शिक्षा के कारण उसको सुधारा जा सकता है। लेकिन जो Cerebral Palsy के बच्चे होते हैं उनमें भी असामान्यता होती है, लेकिन उनकी जो असामान्यता देखी गई है वो ज़्यादातर ये देखी गई है कि बच्चे को जो समाज से जो व्यवहार मिलता है बच्चा उससे रुद्ध महसूस करता है और अपने आप को वो खुलापन महसूस नहीं करा पाता है, जिसके कारण वो उसके जो व्यवहार में असामान्यता आ जाती है। अगर इसी क्रम में हम आगे बढ़ करके और देखने की कोशिश करें कि किस प्रकार की और समस्या आ सकती है, तो क्या बच्चे में अधिगम की समस्या भी आ सकती है? अगर कोई बच्चा सीपी से प्रभावित है तो क्या वो अधिगम से भी प्रभावित हो सकता है? आप जरूर सोचना चाहिए, इस पर जरूर चिंतन करिए और अध्ययन जितने हुए हैं उन अध्ययनों को निकालिए और जितने शोध हुए हैं उन शोध के माध्यम से ये भी पता करिए कि अगर बच्चे का अधिगम प्रभावित हो रहा है तो क्या वो सामान्य बच्चों की तरह प्रभावित हो रहा है या उसके सीपी होने के कारण प्रभावित हो रहा है। तो सामान्य शब्दों में हम कह सकते हैं कि अगर किसी व्यक्ति का स्नायु तंत्र, आपका जो मस्तिष्क का जो बहुत पार्ट है, अगर उस पार्ट में कोई गड़बड़ी आ गई तो निश्चित रूप से आपके सीखने, समझने, सोचने, बातचीत करने, सारी चीज़ों में आपकी समस्या आएगी। लेकिन फिर भी हम ये कोशिश करते हैं कि एक बच्चा सीपी है तो उसके जो अधिगम की समस्या है उसको हम कैसे कम कर सकते हैं। हम अपनी स्ट्रेटजी को बदल सकते हैं, हम अपने व्यवहार को बदल सकते हैं, हम अपने सिखाने की प्रक्रिया को बदल सकते हैं। हम किसी चीज़ को सिखाने में बहुत सारे शिक्षण अधिगम सामग्री का उपयोग कर सकते हैं जिससे कि बच्चे को सीखने में सहजता का आभास हो। हमारा निवेदन है कि जो शिक्षक वर्ग है, अगर क्लासरूम में कोई Cerebral Palsy का बच्चा बैठा है तो आप उसको केवल इसलिए अन्य लोगों से अलग करके मत बैठाइए कि बच्चे में कोई दिव्यांगता है या फिर कोई समस्या है या फिर वो Cerebral Palsy का बच्चा है, नहीं, उसको सामान्य बच्चों के साथ समाहित करने में अपना भरपूर सहयोग दें। इसमें अभिभावक, इसमें शिक्षक, इसमें उसके सहपाठी, अगर पूरे लोग मिल करके उसकी सहायता करेंगे तो बच्चे में अधिगम की कोई समस्या उतनी नहीं आएगी जितना उसके जागरूकता के अभाव में आएगी। तो इस क्रम में हम और आगे बढ़ करके देखते हैं कि बच्चे में और कौन सी समस्या आ सकती है। तो एक अध्ययन से पता चला है कि अगर कोई व्यक्ति, कोई बच्चा सीपी से प्रभावित है तो उसके अंदर मिर्गी की भी समस्या आती है, जिसको आप इंग्लिश में एपिलेप्सी भी बोल सकते हैं। एक अध्ययन से ये प्राप्त किया गया है कि अगर कोई बच्चा सीपी से प्रभावित है तो उसके जो 70% केसेज हैं वो मात्र क्षणिक मिर्गी के दौरे आते हैं, लेकिन उसमें जो 30% बच्चे हैं जो एक लंबी अवधि के लिए दौरे पर आते हैं। तो इसमें एक चिकित्सक ने सलाह दिया है कि अगर इसका उचित उपचार और सही समय पर पहचान कर लिया जाए तो मिर्गी के जो दौरे हैं सीपी बच्चों में आने तो पूरी तरीके से बंद नहीं होंगे, लेकिन कम ज़रूर हो सकता है। अगर उसका प्रॉपर इलाज होता रहे, प्रॉपर तरीके से उसको जागरूकता दिया जाए, प्रॉपर तरीके से उसको हर एक व्यवस्थाएं प्रदान की जाए, तो एक समय के बाद ये मिर्गी की जो समस्या है सीपी बच्चों के साथ ख़त्म हो सकती है, जिससे बच्चा वो अपना सामान्य जीवन जीने में अपने आप को सक्षम बना पाएगा या अपने आप को सहज महसूस कर पाएगा। अन्य बहुत सारी चीज़ें हैं जो समाज के गतिविधियों के कारण, समाज के लोगों के कारण, चाहे हमारी जागरूकता के अभाव के कारण या जागरूकता की कमी के कारण या जागरूकता के लिए किए गए उपायों में कमी के कारण इस तरीके की समस्याएं तमाम आपको देखने को मिलती हैं हमारे समाज में, हमारे समाज के लोगों में। इस तरीके के जो परंपरागत रूढ़िगत जो विचारधारा है उससे भी ग्रसित होने के कारण इस तरीके की समस्याएं आज भी हमें देखने को मिल जाती हैं, जो कि हमारे लिए बहुत चिंता का विषय है। हम इसीलिए नहीं कह रहे हैं कि हम एक शिक्षक हैं, हम एक विद्यार्थी हैं, हम सीखने सिखाने की प्रक्रिया में संलिप्त हैं, तो हमें इससे आगे बढ़कर के सोचने की ज़रूरत है कि अगर इस तरीके की समस्या है, इस तरीके के लोग अगर समाज में हैं, तो हमें अपने व्यवहार को किस तरीके से व्यवस्थित करना है ताकि वो बच्चा हमारे साथ अपने आप को सहज महसूस करे। हम उसके साथ सहज महसूस करें ना करें ये एक चिंता का विषय है, लेकिन वो बच्चा आपके साथ हमेशा सहज महसूस करने की कोशिश करता है। अगर हम थोड़ा सा उसको सपोर्ट देने की कोशिश करें तो शायद हमारा एक शिक्षा का एक अच्छा पहल होगा और शिक्षा के क्षेत्र में एक अच्छी पहचान बनेगी। इसी क्रम में अगर हम और देखने की कोशिश करें कि अगर कोई बच्चा cerebral palsy से प्रभावित है तो वो उसके अंतर्गत और कौन सी समस्या आ सकती है, तो हम ये देख सकते हैं कि बच्चे में बोधात्मक समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। इसलिए कि सीपी होने के कारण बच्चे का जो नर्वस सिस्टम है, बच्चे का जो स्नायु तंत्रिका है, बच्चे का जो एक तरीके मस्तिष्क के जो बहुत सारे पार्ट हैं जो उसको सीखने समझने सारी चीज़ें करने में उसको मदद करती हैं, अगर उसमें किसी भी प्रकार की अक्षमता या किसी प्रकार की क्षतिग्रस्तता या किसी प्रकार के व्यवधान है तो उसके बोधात्मक स्तर को भी प्रभावित करेगा। उस बोधात्मक स्तर को कैसे प्रभावित करेगा, सबसे पहले हम ये समझ लें कि बोधात्मक स्तर होता क्या है। तो किसी भी वस्तु, किसी भी व्यक्ति, किसी भी प्राणी के बारे में जानने, सुनने, समझने इत्यादि की प्रक्रिया में स्पष्टता प्रदान करने की ही स्थिति को हम बोधात्मक स्तर कहते हैं। लेकिन बोधात्मक स्तर जो सामान्य बच्चों का होता है, क्या उस तरीके की जो cerebral palsy से ग्रसित बच्चा है वो कर सकता है? जरूर कर सकता है। अगर आप उसको सिखाने की प्रक्रिया में अपनी मदद देने की कोशिश करेंगे या उसको ये महसूस कराइए कि आप भी चीज़ों को सीख सकते हैं। जब आप उसको सिखाने की कोशिश करते हैं तो आप ये पहले जानने की कोशिश करिए कि बच्चे की समस्या क्या है। अगर उस समस्या की पहचान आप कर पाते हैं, चाहे वो औपचारिक रूप से हो चाहे अनौपचारिक रूप से हो, अगर आप उन चीज़ों को देख पाते हैं, उन चीज़ों को समझ पाते हैं, तो निश्चित रूप से जो सीपी बच्चा है उसका जो बोधात्मक स्तर है वो निश्चित रूप से उन्नति की ओर जाएगा और चीज़ों को समझने में, सोचने में अपने आप को बहुत सक्षम बनाने की कोशिश करेगा। आप और सोचिएगा एक सीपी का बच्चा और कौन सी व्यवधानों से ग्रसित हो सकता है? तो क्या एक सीपी का बच्चा सुनने की भी क्षमता से प्रभावित हो सकता है? निश्चित रूप से हो सकता है। आप जब स्नायु तंत्र की बात कर रहे हैं कि अगर आपके पूरे इस मस्तिष्क में समस्या है तो इस मस्तिष्क से ही आपको सारी चीज़ें ऑपरेट होती हैं। लेकिन अगर हम अपने सपोर्ट के कारण उसको हम थोड़ा कुछ समझाने की कोशिश करें, कुछ चीज़ों को हम बताने की कोशिश करें, उसको कुछ एड्स, कुछ उपकरण अगर हम दे करके कुछ उसका सहयोग करने की कोशिश करें, तो उसके जो सुनने की क्षमता है वो प्रभावित तो है, लेकिन हम उसको सुनने के लायक बना सकते हैं। कुछ उपकरण के कारण हम उसको इस लायक बना सकते हैं कि बच्चे की जो सुनने की समस्या है वो पूरी तरीके से समाप्त तो नहीं होगी, लेकिन वो सुनने के लिए अपने आप को तत्पर हमेशा बनाए रखेगा। एक सीपी बच्चा है, अगर उसके मस्तिष्क का जो वर्गिस पार्ट है अगर वो प्रभावित है तो बच्चे में निकट दृष्टि दोष की भी समस्या आएगी। तो जब बच्चे में निकट दृष्टि दोष की समस्या आ गई और दूसरा बच्चा खुद ही सीपी से ग्रसित है, तो आप उसको एक सीपी और निकट दृष्टि दोष दोनों के ध्यान में रख करके अगर बच्चे को उपकरण इत्यादि का अगर सहायता देने की कोशिश करेंगे तो बच्चा सीखने और समझने में अपने आप को सहज महसूस करेगा। हमारा एक शिक्षकों से भी अनुरोध है कि आप जब भी इस क्लासरूम में जाइए, इन बच्चों को देखिए, तो इन बच्चों के अनुसार अपने आप को व्यवस्थित करने की कोशिश करिए। आपका पाठ्यक्रम अलग हो सकता है, आपकी स्ट्रेटजी अलग हो सकती है, आपके पढ़ाने का तरीका अलग हो सकता है, आप टीएलएम का उपयोग अलग तरीके से कर सकते हैं, लेकिन उसमें पूरी तरीके से आप इन्हीं बच्चों को ध्यान दें ये भी उचित नहीं है, लेकिन आप इनको पूरी तरीके से छोड़ दें ये भी उचित नहीं है। तो आप इन दोनों के बीच सामंजस्य ऐसा बैठाइए ताकि जो सामान्य बच्चा है वो तो सीखने में सहज है, लेकिन जो सीपी और देखने में अक्षम बच्चा है वो भी अपने आप को उसी में जोड़ने की कोशिश करे। अगर वो कोशिश कर रहा है, आप बस थोड़ा सा सपोर्ट उसको दे देंगे तो शायद उसकी कोशिश कामयाबी की ओर उसको ले जाएगी और इस तरीके से जो शैक्षिक रूप से अगर उसकी गतिविधियां संचालित होने लगेंगी तो निश्चित रूप से हम ये कह सकते हैं कि बच्चे का सामाजिक स्तर, राजनीतिक स्तर, सांस्कृतिक स्तर और व्यवहारिक स्तर निश्चित रूप से बदलेगा और निश्चित रूप से वो समाज में अपने आप को एक वैल्यूएबल पर्सन, अपने आप को एक समाज का उन्नत प्राणी के रूप में व्यवस्थित करने में अपना पूरा प्रयास करेगा, अगर हम उसके प्रति थोड़ा सा सहयोग करने की कोशिश करें तो। आगे हम देखने की कोशिश करते हैं कि इस प्रकार के बच्चों में और कौन सी समस्या आती है। एक प्रकार की प्रमुख समस्या इन बच्चों के साथ यह भी होती है कि बच्चे का जो संप्रेषण कौशल है वो प्रभावित हो जाता है। आप सोचिएगा कि अगर कोई बच्चा सीपी से प्रभावित है, अन्य प्रकार के और भी व्याधियां उसके अंतर्गत आ गई हैं, तो क्या उससे लोग मिलने जुलने की कोशिश करते हैं?
चिंता का विषय है। आप ज़रूर चिंतन करिएगा कि इस प्रकार के बच्चों को देखने के बाद जो हमारी आंतरिक स्थिति में जो हलचल होता है, आप उस पर ज़रूर चिंतन करिएगा कि वो हलचल क्या हमारी है या उन बच्चों की है। अगर उसमें अगर आप सामंजस्य बैठा करके उसको एक व्यवस्थित रूप देने की कोशिश करेंगे, आप इन बच्चों के साथ मिल करके निरंतर और निर्बाध गति से अगर वार्तालाप करने का क्रम जारी रखेंगे तो निश्चित रूप से बच्चा आपकी तरह बोल तो नहीं पाएगा, आपकी तरह चीज़ों को समझ तो नहीं पाएगा, लेकिन आपकी तरह अनुकरण करने की ज़रूर कोशिश करेगा। हम अगर इन चीज़ों को थोड़ा सा व्यवस्थित कर पाएँ तो बच्चे में से जो असहजता का भाव होता है वो असहजता उसको महसूस नहीं होगी। अगर बच्चा उस असहजता से बाहर निकल जा रहा है तो उसके जो संप्रेषण की क्षमता है वो निश्चित रूप से आपको उन्नति की ओर ले जाएगी और निश्चित रूप से आप उन चीज़ों में बदलाव महसूस करेंगे कि एक जो बच्चा अपनी शारीरिक गतिविधियों से, अपनी मानसिक गतिविधियों से, अपनी सामाजिक गतिविधियों से प्रभावित तो हो रहा है, लेकिन आपका छोटा सा प्रयास उसके जो जीवन में बदलाव ला रहा है शायद उसके पूरे जीवन की कहानी ही बदल दे। इसी आशा के साथ हम जब कोशिश करते हैं तो निश्चित रूप से बदलाव आता है और इन बच्चों में एक सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित होता है। कोई भी व्यक्ति अगर सकारात्मकता की ओर बढ़ता है तो निश्चित रूप से वो समाज में सही दिशा की ओर बढ़ता है। अगर हम ये प्रण ले लें, ये थोड़ी सी कोशिश कर लें कि समाज में हमारा कोई भी बच्चा किसी प्रकार की शारीरिक व्याधि हो, मानसिक व्याधि हो या किसी प्रकार की अपंगता हो या फिर किसी प्रकार की समस्या हो, उस समस्या के कारण हमें उसको अपने से अलग नहीं करना है। अगर हम उसको अलग करते हैं तो केवल वो बच्चा हमसे अलग नहीं होता है, बल्कि हमारे पूरे विश्व के, हमारे पूरे समाज के, हमारे पूरे देश के तमाम गतिविधियों से वो विलग हो जाता है, जिससे कि वो समाज में रह करके भी न होने का अपना परिचय देने लगता है। इसलिए हमें आप सभी को मिल करके उनके सहयोग करना चाहिए, हमें उनके प्रति आदर भाव रखना चाहिए। आदर भाव केवल इसलिए नहीं रखना चाहिए कि बच्चे की ये क्षमता है इसके प्रति हम आदर भाव रखें, नहीं, आप केवल आदर भाव मानवीयता के आधार पर रखिए। अगर इस बच्चे को थोड़ा भी आभास हो जाएगा कि आप मेरा सम्मान, मेरा आदर इसलिए कर रहे हैं, तो शायद बच्चा अपने आप में जो एक मजबूती का भाव है वो महसूस नहीं कर पाएगा। अगर वो कहीं कमज़ोर अपने आप को महसूस कर लिया तो शायद हमें आपको सोचने के लिए और मजबूर होना पड़ेगा कि अगर ये बच्चा खुद को कमज़ोर समझने लगेगा तो हम चाह करके भी बहुत सारी चीज़ें हम करने की कोशिश करेंगे लेकिन कर नहीं पाएंगे। इस क्रम में हम और भी चिंतन आप जारी रखिए कि अगर इस प्रकार का बच्चा है, अगर वो क्वाड्रिप्लेजिया में है तो उसका चलना उठना बैठना सब बंद हो जाएगा। तो इस प्रकार के अन्य भी और समस्याएं हैं जो उसको ग्रसित कर लेती हैं। दूसरी चीज़ और भी आप सोच सकते हैं कि अगर ये बच्चा कहीं हिल-डुल नहीं रहा है, कहीं बातचीत नहीं कर रहा है, कोई समाज में कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा है, तो उसकी स्वच्छता की स्थिति क्या होगी? ये भी चिंता का विषय है कि एक जो सीपी बच्चा है उसके अंदर स्वच्छता की स्थिति क्या हो सकती है। अगर स्वच्छता सही है तब तो समाज में वो अपने आप को व्यवस्थित करने की कोशिश करेगा। अगर स्वच्छता की स्थिति थोड़ी गड़बड़ है तो उसके अंतर्गत अन्य बहुत से संक्रमित जो बीमारियां हैं उससे भी ग्रसित हो जाएगा। तो केवल सीपी एक समस्या नहीं है कि आप सीपी हो गए तो आपकी ये सब समस्याएं होनी निश्चित है, नहीं, सीपी होने के कारण ये सब समस्याओं का होना लाजमी है। हम जो आज बातचीत कर रहे हैं कि अगर बच्चा सीपी है तो और कौन सी समस्याओं से ग्रसित हो सकता है, तो इस प्रकार की समस्या भी आ सकती है। आप ये नहीं कह सकते कि सीपी बच्चा है तो ये समस्या होगी ही होगी, नहीं कह सकते, लेकिन हम ये अनुमान जरूर लगा सकते हैं कि अगर इस प्रकार की समस्या है तो उस समस्या के प्रति हम क्या क्या कर सकते हैं, उन समस्या को कैसे हम निदान कर सकते हैं, उस समस्या को हम कैसे ध्यान रख सकते हैं और उन समस्याओं को हम देखने, समझने, सुनने के लिए क्या कर सकते हैं। अंत में आपके लिए मैं ये चिंतन छोड़ रहा हूँ कि अगर कोई बच्चा cerebral palsy का है तो उसके अंतर्गत और कौन-कौन सी व्याधियाँ उपलब्ध हो सकती है और कौन-कौन से एसोसिएटेड कंडीशन आ सकते हैं। आप इसको जितना चिंतन करेंगे उतनी सारी चीज़ें आपको नज़र आती जाएंगी। आप उस पर और व्यवस्थित तरीके से सोचने समझने के लिए तत्पर होंगे। मुझे आस्था और पूर्ण विश्वास है कि हमने एक छोटा सा उदाहरण दे करके, छोटा सा प्रयास करके आपको सीपी बच्चों में और कौन सी समस्या उत्पन्न हो सकती है उस पर एक छोटा सा प्रयास किया। आप इसको और अध्ययन के माध्यम से और अपने जागरूकता के माध्यम से और शोधों को पढ़ करके आप इसको और व्यापक कर सकते हैं। इसी क्रम में आज हमने जो चीज़ों को देखा है उसको अगर हम सारगर्भित रूप से समझने का प्रयास करें तो हम ये देखने का प्रयास कर रहे थे कि जो cerebral palsy से ग्रसित बच्चा होता है उसके अंतर्गत और कौन-कौन सी व्याधियां उपलब्ध होती हैं। तो उन व्याधियों को अगर सार टर्म में समझने की कोशिश करें तो उसके अंतर्गत वाक की समस्या आती है, संप्रेषण की समस्या आती है, असामान्य व्यवहार होता है, मिर्गी आती है, दृष्टि दोष आते हैं, श्रवण दोष आते हैं, चलन दोष आते हैं, उसके व्यवहार में समस्या आती है, उसके पठन पाठन में समस्या आती है, उसके संप्रेषण में समस्या आती है। ये सारी तमाम दिक्कतें हैं जो आप जितना चिंतन उनको रख करके करेंगे आप उन चीज़ों को अपने आप महसूस करते जाएंगे कि अगर ये बच्चा इससे प्रभावित है तो इससे भी प्रभावित हो सकता है, अगर बच्चे में ये समस्या है तो ये भी समस्या आना लाजमी है। अगर हम चीज़ों की औपचारिक रूप से, अनौपचारिक रूप से, व्यवस्थित तरीके से, अव्यवस्थित तरीके से, चाहे जैसे भी, अगर हम उसको शीघ्र पहचान कर लेते हैं तो शायद इनकी समस्या उतना गंभीर नहीं बनेगी जितनी हमारे जागरूकता के अभाव में गंभीर रूप धारण कर लेती है। तो आपसे निवेदन है, आपसे आग्रह है कि अगर हमारे समाज में, हमारे क्लासरूम में, हमारे शिक्षण पद्धति में अगर इस प्रकार के बच्चे आते हैं तो उनको केवल केवल cerebral palsy का बच्चा मान करके अपनी स्ट्रेटजी को न बनाया जाए, बल्कि उसके cerebral palsy होने के कारण भी अन्य भी समस्याएं उसके अंतर्गत आ सकती हैं, उसको भी हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। उसको ध्यान में रख करके हमें सोचने और समझने की ज़रूरत है, तब जा कर के हम उन चीज़ों को व्यवस्थित कर पाएंगे, तब जा कर के हम ये कह पाएंगे कि हमारी जो शिक्षण पद्धति है, हमारी जो प्रक्रिया है, उन बच्चों के लिए कारगर साबित होगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।